नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर Mycobacterium tuberculosis के बारे में, समझने की कोशिश करेंगे किस तरीके से यह एक पर्सन से दूसरे पर्सन में पहुंचते हुए पल्मोनरी tuberculosis कराता है। इसके वेरियस अप्लाइड एस्पेक्ट्स पर हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर भी हम टॉपिक को इंटीग्रेट करके पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि चीजें एक साथ लॉजिकली, सिक्वेंशियली आसानी से समझा जा सके। फार्मा, पैथो, माइक्रो जैसे यह सेवन टू एट टॉपिक्स में हमें पढ़ना होता है। पीड्स में, मेडिसिन में, डर्मा में, psm में, ऑब्स गायनी में इसके टॉपिक्स कवर किए जाते हैं। आप जान सकते हैं हर जगह इसका इंपॉर्टेंस है, इसीलिए अलग-अलग पढ़ने से इसको याद कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। पल्मोनरी टीबी, इसके अलावा different kinds of genital TB, dermatology से रिलेटेड tuberculosis के टॉपिक्स को भी हम यहीं पर कवर करने की कोशिश करेंगे। psm पर आधारित कौन-कौन से फैक्ट्स हमें याद रखने हैं वो सारी चीजें डिस्कशन में आएंगी। एक ही साथ हम सब जगहों के एमसीक्यू को भी कवर करने की कोशिश करेंगे। Mycobacterium tuberculosis जो कि एसिड फास्ट ऑर्गेनिज्म है, यह ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है। यह रॉड शेप का होता है। बैसिलाई की जगह कई जगहों पर आपको स्लेंडर रॉड्स के रूप में इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताई जा सकती है। इसके सेल वॉल में mycolic acid की प्रेजेंस देखी जाती है। यह non motile, slowly growing, capsulated है। यह क्रॉनिक इंफेक्शन कॉज करता है। यहां पर mycolic acid की प्रेजेंस को दर्शाया गया है। यह mycolic acid lipid rich substance होता है। आप इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझें, यह इसे काफी हद तक वायरुलेंट बनाने में भी मदद करता है। mycolic acid एक वैक्सी लिपिड रिच सब्सटेंस है, इसी वजह से इसे ग्राम स्टेन के द्वारा कलर कर पाना भी मुश्किल है। या इसी वजह से दूसरे ऑर्गेनिज्म से काफी अलग है, क्योंकि इसे ग्राम स्टेनिंग द्वारा विजुअलाइज कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। इसके लिए स्पेशल स्टेनिंग की प्रोसेस की जाती है। एसिड फास्ट स्टेनिंग की इसके लिए आवश्यकता होती है। इसके लिए जिस स्टेनिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है उसका नाम क्या है? जेहिल या जील नीलसन स्टेनिंग मेथड। इसमें कितने स्टेप्स इस्तेमाल होते हैं? सबसे पहले हम स्लाइड को लेते हैं, उसे हीट फिक्स करते हैं। अगले स्टेप में उस पर पूरे स्लाइड पर कार्बोल फुस्चिन डालते हैं, पूरा का पूरा स्लाइड कवर हो जाए कार्बोल फुस्चिन से। उसके बाद तीसरे स्टेप में स्टीमिंग तक इसे गर्म करते हैं, धीरे धीरे करके ले जाते हैं। स्टीमिंग को कम से कम पांच मिनट तक मेंटेन करते हैं, उसके बाद उसे धुल देते हैं। यह स्टेप कुछ इस तरीके से प्रोग्रेस करता है। देखिए यहाँ पर हमने स्लाइड पर कार्बोल फुस्चिन लिया, प्राइमरी स्टेन लिया, हीट का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद एसिड अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, ये डीकलराइजर का काम करता है। उसके बाद काउंटर स्टेन के रूप में मिथाइल ब्लू का, मिथाइलिन ब्लू का इस्तेमाल करते हैं। तो आप देख सकते हैं एसिड एंड अल्कोहल फास्ट इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। आप देख सकते हैं ये डीकलराइजर का इस्तेमाल करने पर भी डीकलराइज नहीं हुआ, जबकि प्राइमरी कलर जब आप कार्बोल फुस्चिन का दिए तो सभी के सभी ने कलर ले लिया। जो एसिड फास्ट थे वो भी, जो नॉन एसिड फास्ट थे उन्होंने भी कलर ले लिया। आप इस चीज को यहां पर देख सकते हैं, सभी ने कलर ले लिया। बाद में चल करके जब हीट के बाद अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, एसिड अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, तो देख रहे हैं कुछ का कलर गायब हो गया। क्यों? क्योंकि वो एसिड फास्ट नहीं थे। इसके बाद अगले स्टेप में उनके लिए हम मिथाइलिन ब्लू का इस्तेमाल करते हैं, जो नॉन एसिड फास्ट कलर ले लेंगे, जो उस रेंज की बैक्टीरिया होंगी। सवाल यह भी पूछा गया है एसिड फास्ट ऑर्गेनिज्म कौन सा है? माइकोबैक्टीरियम को आपने देखा ही, नोकार्डिया भी इसी कैटेगरी में आता है। एसिड फास्ट की कैटेगरीज में नोकार्डिया का नाम, लिजियोनेला का नाम, कॉकेडियन का नाम, कई सारे एग्जाम्पल्स इसके हो सकते हैं। लिजियोनेला, नोकार्डिया याद रहे। रोडोकोकस का भी एग्जाम्पल पूछा जा चुका है। तो इसके स्टेनिंग के लिए हम स्पेशल टेक्निक अपनाएं, एसिड फास्ट ये स्टेनिंग लेता है। इसके लिए पूरी की पूरी स्टेप्स कई बार पूछ लिए जाते हैं। इसको किसने डिस्कवर किया था? इस बैक्टीरिया के बारे में Robert Koch ने बताया था। इसका एसिड फास्टनेस किसकी वजह से होता है यह भी पूछा गया है। या अनसपनिफिकेशन या अनसपनिफाएबल मींस ये कि इसका special lipid rich waxy mycolic acid पाया जाता है, जो इसे एसिड फास्ट बनाता है, हार्ड बनाता है, या ग्राम स्टेनिंग भी नहीं लेता है। इसी वजह से ये mycolic acid कहां पाया जाता है? आप जानते हैं इसके सेल वॉल में पाया जाता है। सवाल ये भी पूछा गया है यह एसिड और अल्कोहल दोनों ही फास्ट होता है। मैंने भी आपको स्टेप्स में दर्शाया भी था, 20 टू 25% तक एच टू एस ओ फोर और अल्कोहल के द्वारा यह जब डीकलराइज करने का प्रयास किया जाता है तो भी देखिए ये अपना कलर नहीं छोड़ता है। एसिड अल्कोहल के प्रयोग किए जाने के बाद भी यह डीकलराइज नहीं होता है। इसकी कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। स्ट्रिक्ट एरोब है, पीजीआई में यही क्वेश्चन पूछा गया है। True about Mycobacterium tuberculosis, strict aerobe होना। इसके अलावा क्या ये ग्राम नेगेटिव है? नहीं, ये ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई है, लेकिन ग्राम स्टेनिंग नहीं लेता है। क्या इसका थिन सेल वॉल है? नहीं भाई, इसका थिन नहीं बल्कि थिक सेल वॉल होता है। यह स्टेटमेंट भी सही चला जाएगा अगर थिक है तो, थिन होता तो गलत होता। क्या यह कर्व्ड रॉड है? बिल्कुल नहीं, यह कर्व्ड रॉड नहीं है, ये सिलेंडर रॉड की स्ट्रक्चर रखता है। एक बार क्वेश्चन पूछा गया है जो कि नीट में पूछा गया था, वहां पर क्वेश्चन को एसिड फास्टनेस से ही लेकर के पूछा गया था। यहां पर यह ऑप्शन भी सही माना जा सकता है, थिन होता तो गलत होता, यह भी मान लिया जाना चाहिए। ऑप्शन ये भी ठीक है, पीजीआई में मल्टीपल ऑप्शन चलते हैं। नीट का क्वेश्चन था acid fastness of TB bacilli is attributed to presence of mycolic acid, दूसरा था option integrity of cell wall, तीसरा था बोथ ऑफ द अबव और चौथा था नन। आप जानते हैं इंटीग्रिटी ऑफ सेल वॉल भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, mycolic acid भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता ही है। तो इस तरीके से इसके बारे में एक जानकारी लग जाती है। अगर इसे क्लासिफाई करने का प्रयास किया जाए तो ये पल्मोनरी टीबी और extrapulmonary टीबी के रूप में देखा जाता है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण होता है प्राइमरी डिजीज, उसकी पैथोजेनेसिस क्या होती है अगर उसको समझ लेते हैं तो अगले लेवल पर सेकेंडरी टीबी को समझना या फिर extrapulmonary टीबी जो डिफरेंट टॉपिक्स डिफरेंट सब्जेक्ट्स में हमें पढ़ना होता है उसको भी समझना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। इसलिए मैंने आपसे कहा कि ये डर्मा, ऑब्स गायनी, आर्थोपेडिक्स बहुत सारे टॉपिक्स में कवर होता है। यहाँ पर पैथो माइक्रो फार्मा से इसकी बात शुरू होती है। प्राइमरी tuberculosis का पैथोजेनेसिस कैसे आगे बढ़ता है उसके बारे में हमें देखना होगा। यहां पर देखें, ये पूरा का पूरा स्टेप पैथोलॉजी से संबंधित है। इसको रॉबिन्स की पैथोलॉजी की बुक्स में आप देखें, चाहे यह इमेज भी काफी हद तक उस चीज को जस्टिफाई करने का प्रयास करेगा जो रॉबिन्स में बताए गए स्टेप्स। यहां पर देखें इसका इन्फेक्शन कैसे आगे बढ़ता है, किस तरीके से इसकी प्रोसेस बढ़ती है, उस चीज को देखा जा सकता है। शुरुआती दौर में सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी एक्टिव नहीं रहती है। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के एक्टिवेशन से पहले इन्नेट इम्यूनिटी ही यहां पर काम करती है। कैसे? सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के शुरुआत नहीं होने में और उसके शुरुआती दौर में जब इन्नेट इम्यूनिटी काम करता है, शुरुआती थ्री वीक्स तक या उसके आसपास तक कैसे काम चलता है। तो माइकोबैक्टीरियम मान लीजिए स्पुटम के थ्रू एंटर किया, इसको इनगल्फ करता है, एल्वियोलर मैक्रोफेजेस इसको इनगल्फ करने का प्रयास करता है। यहां पर देख सकते हैं इसके सरफेस पर मैनोज सी थ्री बी जैसे कुछ प्रोडक्ट्स लगे होते हैं जो इसे इनगल्फ करने के लिए यहां पर सिग्नल देते हैं। आप जानते हैं ऑप्सोनाइजेशन में मदद करता है सी थ्री बी पार्ट, मैनोज भी है जिसके कारण मैक्रोफेजेस के मैनोज रिसेप्टर और सी थ्री बी रिसेप्टर्स इसको इनगल्फ करते हैं, ये सेल के भीतर एंटर करता है, एल्वियोलर मैक्रोफेजेस इसको इनगल्फ कर लेते हैं। लेकिन यहां पर फैगोलाइसोसोम्स का फॉर्मेशन हो जाता है, लेकिन इसका किलिंग इफेक्टिवली नहीं हो पाता है। किलिंग इफेक्टिवली क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि इसका mycolic acid की स्ट्रक्चर जो इसके सेल वॉल में पाई जाती है और भी रेजिड कंपोनेंट्स इसके किलिंग को रेसिस्ट करते हैं। हालांकि ये जो फैगोलाइसोसोम्स बन जाने की वजह से बेनिफिट ये होगा कि अब ये मैच्योर बहुत हद तक नहीं हो पाएगा, यहाँ पर बहुत तेजी से ये मल्टीप्लाई भी नहीं कर पाएगा। हालांकि इतना अभी इसको अरेस्ट कर लिया गया है, लेकिन जो फैगोलाइसोसोम्स बने हैं वो इनइफेक्टिवली बने हुए हैं। तो कल्पना कर पा रहे हैं आप, ये बॉडी के भीतर एंटर कर गया, फैगोलाइसोसोम्स बने भी, लेकिन ये उतने इफेक्टिव नहीं है जितना इन्हें होना चाहिए। तो होगा क्या अगर ये इफेक्टिव नहीं है तो होगा क्या? आप देखेंगे ये माइकोबैक्टीरियम मैक्रोफेजेस के भीतर, उसके फैगोलाइसोसोम्स के भीतर लगातार मल्टीप्लाई करता जाएगा। इस तरीके से यहां पर बैक्टीरिया लगातार प्रोलिफरेट करती हुई अपनी संख्या बढ़ाएगी। ऐसे मामलों में क्या हमारे बॉडी का immune system, innate immune system अभी भी चुपचाप पड़ा रहेगा? नहीं। अब होता क्या है कि कुछ इसमें से बैसिलाई को मारा गया, मारा जाता है मैक्रोफेजेस के द्वारा, कुछ बैसिलाई की किलिंग होती है और इससे निकलने वाले जो एंटीजन प्रोटीन्स होते हैं वो इसके सरफेस पर उनको अटैच कर लिया जाता है। आपको पता है ना, मैक्रोफेजेस के सरफेस पर इसके एंटीजन को अटैच कर दिया जाता है। यहां पर देखिए क्लास टू एमएचसी के द्वारा इसके एंटीजन को, tuberculosis के एंटीजन को अटैच कर दिया गया। इसकी वजह से इनिशिएशन होगा सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी का। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, हाँ, अब तीसरे हफ्ते के बाद सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी का शुरुआत होगा, जिसके दौरान एल्वियोलर मैक्रोफेजेस इसको जो किल कर चुके होंगे सारे तो किल नहीं हो पाते, लेकिन जितने किल हो जाते हैं उनको, उनके एंटीजन को अपने सरफेस पर एमएचसी क्लास 2 के द्वारा रिप्रेजेंट करता है। इसकी वजह से होगा क्या, यहाँ पर इमेच्योर टी सेल आएंगे। ये टी सेल अपने रिसेप्टर्स के द्वारा इसको पहचानने का प्रयास करेंगे। इसको बुलाने के लिए, टी सेल्स को बुलाने के लिए एल्वियोलर मैक्रोफेजेस इंटरल्यूकिन 2 को रिलीज करता है, ताकि ये अट्रैक्ट होकर के यहाँ आए, बात करे, पहचाने। बात समझ रहे हैं? ये क्वेश्चन पूछा गया है, मैक्रोफेजेस क्या सिक्रीट करके टी सेल्स को बुलाता है? इंटरल्यूकिन 12। अब इंटरल्यूकिन 12 की वजह से मैक्रोफेजेस के प्रभाव में टी सेल्स पहुंचा, उसने इस एंटीजन को पहचाना, पहचानते ही ये अब मैच्योर हो जाएगा। किसमें बदलेगा? T helper cells 1, T H one cells में बदल जाता है। अब ये टी एच वन सेल जो एक्टिव हुआ है, अब ये बाकी सभी को अपना सिग्नल भेजना शुरू करेगा। बाकी सबको किसको किसको? तो ये दूसरे जितने भी मैक्रोफेजेस होंगे, मोनोसाइट्स होंगे, जितने भी इंफ्लेमेटरी मीडिएटर्स होंगे, सबको खबर देना शुरू कर देगा। कैसे? ये सबसे पहले इंटरफेरॉन गामा रिलीज करता है। इंटरफेरॉन गामा रिलीज करके जो मैक्सिमम मैक्रोफेजेस होंगे उनको बताएगा कि यहाँ पर आपके भीतर ट्यूबरक्लोसिस का बैसिलाई आ चुका है, इसलिए अब उसको अच्छे से मारने की कोशिश करिए। ऐसा सिग्नल भेजना शुरू करेगा इंटरफेरॉन गामा के माध्यम से। कौन? टी हेल्पर सेल 1। अब इसके कारण मैक्रोफेजेस एक्टिव होंगे, उनका फैगोलाइसोसोम्स का मैच्योरेशन होगा, वो एक्टिव हो जाएंगे। किसके कहने पर? टी एच वन के कहने पर। कौन एक्टिव हुआ? मैक्रोफेजेस। क्या कर रहे हैं वो? अब इनका फैगोलाइसोसोम्स मैच्योर हो गया है, इसकी वजह से अब ये मारे जाएंगे। मारने की, मारे जाने की वजह से आपको वहां पर सेल की डेथ का नेक्रोज्ड जोन देखने को मिलेगा। इतना ही नहीं, ये जो मैक्रोफेजेस एक्टिव हुए हैं ये टी एन एफ दूसरे कीमोकाइंस को रिलीज करते हैं, इसकी वजह से मोनोसाइट्स का रिक्रूटमेंट होता है। तो ये जो इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स हैं इनके बारे में पैथोलॉजी में काफ़ी डिटेल में बात हुई है। मोनोसाइट्स को रिक्रूट किया जाता है, ब्लड से मोनोसाइट्स आते हैं, वो मैक्रोफेजेस के रूप में बदल जाते हैं। मैक्रोफेजेस की संख्या वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाई जाती है, वहाँ पर किलिंग की प्रोसेस तेजी से अब होना शुरू हो जाती है, जिसके कारण एक डेड सेल्स का जोन यहाँ डेवलप हो जाता है। डेड सेल का जोन जहाँ डेवलप होगा उसके चारों ओर लगातार पहुंचने वाले मैक्रोफेजेस अपनी संख्या और अपने शेप में बदलाव लाती हैं। इसमें से कुछ एपिथेलियोइड सेल्स में बदल जाएंगे, कुछ जायंट सेल्स में बदल जाएंगे। क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन के टॉपिक में इस पे खूब डिटेल में बात हुआ है। इसके चारों ओर सेंसिटाइज्ड देखिए टी सेल्स भी लगे पड़े हुए हैं। यहाँ पर इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स भी होंगे जो इस साइट पर देखने को मिलते हैं। ये पूरा का पूरा कलेक्शन ग्रेनुलोमा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जब कभी भी इस तरीके के Mycobacterium tuberculosis का एक्सपोजर होगा तो प्राइमरी टीबी पहली बार हुआ है तो प्राइमरी टीबी वह अधिकतर मामलों में हील हो जाता है, ठीक भी हो जाता है। वह घटनाएं यंग चिल्ड्रन और इम्यूनोडेफिशिएंट होस्ट में होता है। पहली बार अगर हो रहा है तो बच्चों में इसके घटनाएं बहुत देखी जाती हैं। एमटीबी के कई बार एक्सपोजर होने के बाद भी ये लेटेंट पड़ा रहता है। बॉडी की इम्यूनिटी उसको किल करने की कोशिश करती है, बहुत समय तक किल नहीं होगा।
यह धीरे धीरे करके बॉडी में फैलता रहता है, सेकेंडरी टीबी का कॉज बनता है। इस पर हम आगे आपसे डिस्कस करेंगे। तो इसीलिए यहाँ ज़रूरी हो जाता है कि कैसे ट्यूबरक्लोसिस किसी पेशेंट में डेवलप होता है, उसकी पैथोजेनेसिस क्या है। सारे टॉपिक्स एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं, इसलिए अलग-अलग करके पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। कंफ्यूजन कम से कम होगा अगर ऐसे पढ़ते हैं। पैथोजेनेसिस के दौरान स्टेप्स क्या होंगे? शुरुआती तीन वीक में, शुरुआती थ्री वीक्स में कैसी घटनाएं होती हैं उसको देखते हैं। यहाँ पर एंट्री और replication of tuberculosis bacteria in macrophages. ऐसा क्यों? क्योंकि इनेट इम्यूनिटी शुरुआती थ्री वीक्स तक काम करती है। थ्री वीक्स तक यह काम करेगा। इस दौरान फैगोलाइसोसोम्स बनेगा, लेकिन वह पूरी तरीके से बैसिलाई को किल नहीं कर पाता है। वह इनहिबिट कर देगा ग्रोथ को, लेकिन वह अच्छे तरीके से काम नहीं कर पाता है। इसके बाद यहाँ पर मैक्रोफेजेस उस बैसिलाई को अपने सरफेस पर रिप्रेजेंट करते हैं M H C two molecule के द्वारा, जिसको आकर के टी एच वन सेल्स का फॉर्मेशन होता है। मैंने आपको बताया ना, T cells, immature T cells पहुंचते हैं, उसे पहचानने की कोशिश करते हैं। तो एल्वियोलर मैक्रोफेजेस में जो टीबी प्रेजेंट है उसके एंटीजन अब सरफेस पर आ जाएंगे। आपको पता है ना, ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स है, उसको पहचानने का काम किया जाएगा। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी अब शुरू हो जाएगी। क्या हुआ इस दौरान? टी सेल्स पहुंचा, टी सेल्स इमेच्योर होते हैं, वो वहां पहुंचते हैं, वह पहचानने की कोशिश करते हैं, उन्हें बुलाने के लिए इंटरल्यूकिन ट्वेल्व रिलीज किया जाता है। इस दौरान हुआ क्या? मैच्योर टी सेल्स में ये बदल जाता है, टी एच वन सेल्स में बदल जाता है। इसकी वजह से क्या होगा? अब टी एच वन सेल्स बाकी सबको बुलाने की कोशिश करेंगे। ये दूसरे मैक्रोफेजेस और बैक्टीरिसाइडल किलिंग की प्रोसेस को टी एच वन एक्टिवेट कर देगा। कैसे? ये इंटरफेरॉन गामा को रिलीज करता है। ये किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है? जिपमेर में पूछा गया क्वेश्चन है। क्या रिलीज करके T H one cells bactericidal action को इनिशिएट कराता है? ये इंटरफेरॉन गामा रिलीज कराता है। इस दौरान होगा क्या? फैगोलाइसोसोम्स जो पहले अच्छे से नहीं बन पा रहे थे, अब वो मैच्योर होंगे, प्रॉपर किलिंग होगी। इतना ही नहीं, दूसरे मैक्रोफेजेस को भी बुलाया जाएगा, मोनोसाइट्स को रिक्रूट कराया जाएगा, क्योंकि सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी बहुत बेहतर तरीके से काम करेगी। इंटरफेरॉन गामा ये रिलीज करा के बाकी सबको सिग्नल अच्छे तरीके से देंगे। यहाँ पर डिफरेंशिएशन मैक्रोफेजेस का एपिथेलॉइड सेल्स के रूप में होना शुरू हो जाएगा। इस तरीके से आप समझ सकते हैं एपिथेलॉइड सेल्स में बदलने की प्रोसेस मैक्रोफेजेस की वह किसके द्वारा होगी? इंटरफेरॉन गामा की वजह से होगा। इतना ही नहीं, मोनोसाइट्स भी मोनो मैक्रोफेजेस में बदलेंगे, वह इंटरफेरॉन गामा की सिग्नलिंग की वजह से होता है। यहां पर टी एच वन सेल क्या रिलीज करके, क्या सिक्रीट करके इन सारे सिग्नल्स को कोऑर्डिनेट करने का प्रयास करता है, इंटरफेरॉन गामा को रिलीज करके ऐसा करता है। इस दौरान यह फैगोलाइसोसोम्स के मैचुरेशन की प्रोसेस को भी बेहतर तरीके से एक्टिवेट करा देगा। जो मैक्रोफेजेस पहले फैगोलाइसोसोम्स को अच्छे तरीके से एक्टिव नहीं करा पा रहे थे, अब वो बेहतर तरीके से काम करेंगे। लाइसोसोमल एंजाइम्स एक्टिव हो जाएंगे, जो रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज हैं वो भी एक्टिव हो जाएंगी, एनओ रिलीज हो जाएगा, एनओएस रिलीज हो जाएंगे, जिसके कारण बैक्टीरिया के द्वारा तेजी से बैक्टीरिसाइडल एक्शन होगा। इस दौरान ऑटोफैगी और इन्फ्लेमेशन जैसी चीजें देखने को मिलती हैं। यहाँ पर शुरुआती थ्री वीक्स और उसके बाद में होने वाले इवेंट्स के बारे में देखें कैसे ये आगे बढ़ेगा। पहले तो इन्नेट इम्यूनिटी ही काम करती है, याद है आपको ना, हमने ये सारी चीजें आपको बता रखा है कैसे इन्नेट इम्यूनिटी यहाँ पर फंक्शन करती है। ये सारी चीजें शुरुआती थ्री वीक्स में होती हैं। ये मैक्रोफेजेस ने मैनोज रिसेप्टर्स के द्वारा इसकी पहचान किया, इसको इनगल्फ कर लिया, ये बात हम डिस्कस कर चुके हैं। इन्नेट इम्यूनिटी के लिए ये मैनोज कैप्ड ग्लाइकोलिपिड्स जो बैक्टीरिया के सरफेस पर होती है, इसके द्वारा इसकी पहचान हो जाती है, जिसको मैक्रोफेजेस के सरफेस पर मैनोज रिसेप्टर्स देख करके पहचान लेते हैं, इसको खींच लेते हैं। ये अंदर चला आएगा, यहाँ पर देखिए ये अंदर आ गया। उसके बाद यह फैगोलाइसोसोम्स का फॉर्मेशन तो होगा, लेकिन वो इनइफेक्टिवली फैगोलाइसोसोम्स का फॉर्मेशन होगा। इस दौरान यह अनचेज्ड मल्टीप्लाई होता रहेगा। इसी वजह से बैक्टीरिया लगातार सेल्स के भीतर से निकल करके दूसरे जगहों तक पहुंचती रहती हैं। बैक्टीरिया होगा, सीडिंग होगा मल्टीपल साइट्स के लिए। अब देखिए थ्री वीक्स तक ऐसे ही काम चलता रहेगा। बैक्टीरिया आएगी, उसको लिया जाएगा, इन्नेट इम्यूनिटी ही केवल उस पर काम करेगी। बाद में चल करके ट्रेनिंग होगा, कब? जब थ्री वीक्स से ज़्यादा का समय हो जाएगा। तो उस समय आप देखिए मोर देन थ्री वीक्स में क्या हुआ, आप देख सकते हैं एमएचसी क्लास टू के मॉलिक्यूल्स के द्वारा टी सेल्स मैच्योर होते हैं। मैच्योर होने के बाद इंटरफेरॉन गामा को रिलीज करते हैं, जिसके द्वारा ये फर्दर मैक्रोफेजेस को एक्टिव करता है। ना सिर्फ मैक्रोफेजेस को एक्टिव करता है, T H one cells activate होने में मदद करता है, बल्कि रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाएगा। एन ओ एस, आप देख रहे हैं inducible nitric oxide synthase enzyme का एक्टिविटीज यहां पर देखने को मिलेगा। इतना ही नहीं, टी एन एफ और दूसरे कीमोकाइंस को रिलीज करके ये मैक्रोफेजेस जो एक्टिव किए गए हैं ये दूसरे मोनोसाइट्स को अपने पास बुलाएंगे। आप देख सकते हैं मोनोसाइट्स को बुलाया जाएगा। इतना ही नहीं, मोनोसाइट्स मैक्रोफेजेस में, मैक्रोफेजेस एपिथेलॉइड सेल्स में, जायंट सेल्स में बदल जाएंगे, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं यहाँ पर एपिथेलॉइड ग्रेनुलोमा का फॉर्मेशन होगा। जब T H one cells active हो गए तो क्या किया उन्होंने, इंटरफेरॉन गामा को रिलीज करा करके मैच्योर फैगोलाइसोसोम्स बनाना शुरू कर दिया। ये सारी चीजें इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन की बात समझ में आ जाए। इतना ही नहीं, T H one cells interleukin four I L thirteen को रिलीज करते हैं, तो इसके कारण मैक्रोफेजेस एम टू टाइप के डेवलप होते हैं, अल्टरनेटिवली एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस डेवलप होते हैं।
क्रॉनिक इन्फ्लामेशन में ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस किया है। न सिर्फ टीबी में कैसियस नेक्रोसिस का जोन बनता है, बल्कि कुछ जगहों पर हीलिंग की प्रोसेस भी साथ साथ चल रही होती है, वो इन्हीं की वजह से होती है। कैसे? इंटरल्यूकिन 4 या इंटरल्यूकिन 13 जो टी एच वन सेल्स रिलीज कराते हैं, उसके द्वारा अल्टरनेटिवली एक्टिवेटेड मैक्रोफेजेस डेवलप होते हैं, एम टू टाइप के डेवलप होते हैं। और ये करेंगे क्या, ये मैक्रोफेजेस टू एम टू टाइप के ये रिलीज करते हैं I L ten को, टी जी एफ बीटा को। और टी जी एफ बीटा खास तौर पर इसका फंक्शन क्या होता है हमने आपको बता रखा है। ये हीलिंग की प्रोसेस में फाइब्रोसिस कराने का काम करती है। उसी समय एंटी इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स भी दर्शाने की कोशिश की जाएगी। बॉडी में क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन का ये फ्यूचर होता है, एंजियोजेनेसिस की कोशिश होगी, रिपेयर की भी प्रोसेस चलती रहेगी। तो जहां हीलिंग होती है वो इसी वजह से हो पाती है। अगर ये इफेक्टिवली नहीं चल पाया तो आप समझ सकते हैं वो लेटेंट हो सकता है मामला, वहाँ टीबी का बैक्टीरिया लेटेंट पड़ा रहे, वो कुछ दिनों बाद रिएक्टिव हो सकता है। आप कल्पना कर पा रहे हैं? अगर आपने कल्पना नहीं कर पा रहे हैं तो आप क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन का टॉपिक हमारा एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं। M one type of macrophages, M two type of macrophages, उसके बारे में बात हुआ है। वहीं पर इंटरफेरॉन गामा के प्रभाव में ग्रैनुलोमेटस इन्फ्लामेशन, ग्रैनुलोमा का फॉर्मेशन होता है। आप देखेंगे इंटरफेरॉन गामा जो रिलीज किया गया है वो मैक्रोफेजेस को एक्टिव करता है। इसके कारण मैक्रोफेजेस टीएनएफ और कीमोकाइंस को रिलीज करते हैं, जो वहां पर मोनोसाइट्स को रिक्रूट करेंगे। मोनोसाइट्स जो रिक्रूट होंगे वो मैक्रोफेजेस में बदलेंगे। ये मैक्रोफेजेस में बदलने वाले मोनोसाइट्स अब मैक्रोफेजेस में बदल गया। इसमें से कुछ मैक्रोफेजेस फ्यूज होकर के जायंट सेल्स का फॉर्मेशन करते हैं। वहीं पर कुछ मैक्रोफेजेस अपना शेप बदलते हैं जो एपिथेलियोइड सेल्स में बदल जाते हैं। सवाल नीट में एक बार पूछा गया था, नीट और डीएनबी में इस तरह क्वेश्चन पूछा गया था, the most important factor for epithelioid cells in tuberculosis is. तो यहाँ पर ये ट्यूबरक्लोसिस है, ये ट्यूबरक्लोसिस है। ट्यूबरक्लोसिस में एपिथेलियोइड सेल्स का इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है? क्या फैगोसाइटोसिस, क्या सिक्रेटरी फंक्शन, क्या यह एंटीजेनिक प्रॉपर्टीज रखता है, क्या यह हीलिंग की प्रोसेस में पार्टिसिपेट करता है? तो मैंने आपको बताया हीलिंग की प्रोसेस में M two type of macrophages participate करते हैं। क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन में बात हुई थी, एम वन वाला किलिंग की प्रोसेस में ही मदद करता है, वही एपिथेलियोइड सेल्स में भी बदल जाता है। एपिथेलियोइड सेल्स बेसिकली फैगोसाइटोसिस या एंटीजेनिक प्रोसेस में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। यह फैगोसाइटोसिस या एंटीजेनिक काम M one type of macrophages करते हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे हीलिंग की प्रोसेस में M two type of macrophages participate करते हैं। एपिथेलियोइड सेल्स का काम सेक्रेटरी हो जाता है। ध्यान रहे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। इसका मेन फंक्शन क्या होता है? सेक्रेटरी। जो मैक्रोफेजेस, ध्यान रहे, एपिथेलियोइड सेल्स में बदलते हैं वो अपना फैगोसाइटिक फंक्शन छोड़ देते हैं, वो अपनी सेक्रेटरी एक्टिविटीज को रिटेन कर लेते हैं, जिसमें से कुछ किलिंग का सिग्नल वाले साइटोकाइंस वो रिलीज करेगा, जैसे इंटरल्यूकिन 10, टीएनएफ अल्फा, वो नेक्रोसिस के लिए सिग्नल देगा। वहीं जब ये टीजीएफ बीटा को रिलीज करते हैं तो वहां पर हीलिंग की प्रोसेस के लिए एपिथेलियोइड सेल्स अपने कीमोकाइंस को या इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को रिलीज करते हैं।